मान लेते हैं कि आप ये ज़मीन जो है खरीदना चाहते हैं, ये प्लॉट अगर आप पसंद कर लिए, इतना प्लॉट आप खरीदना चाहते हैं, इतना टुकड़ा खरीदना चाहते हैं, तो आपको ये भी जानकारी प्राप्त कर लेना चाहिए कि ये ज़मीन खरीदने से पहले आपको क्या करना पड़ेगा, है ना। अब आपके मन में सवाल आएगा कि क्या करेंगे, ज़मीन जब खरीदेंगे, पैसा देंगे, ज़मीन खरीद लेंगे। लेकिन अगर आप ऐसा करेंगे तो हो सकता है कि आप ऐसे फ्रॉड का शिकार हो सकते हैं जो आप सोच नहीं सकते हैं। देखें, ज़मीन जो कुछ लोग खरीदते हैं वो वैसे लोग से खरीदते हैं जिनको वो जानते हैं या उनके रिश्तेदार हैं, उनके गांव वाले हैं, उनको सारा जानकारी होता है। और दूसरा, जमीन वहां भी जाकर खरीदते हैं, कुछ ऐसे शहर में जाके खरीदते हैं जहां पर जो है आप किसी को नहीं जानते। किसी को नहीं जानते तो धोखा हो सकता हो सकता। जब आप जान ही नहीं रहे हैं, आपको कुछ पता ही नहीं है, तो पहले तो वो पता करना पड़ेगा। तो कैसे करेंगे उसका पता? तो चलिए, सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि ये जमीन जो है इसका एक नंबर होता है जमीन के मैप में। मान लेते हैं वे ये वन वन टू है, एक सौ बारह नंबर का प्लॉट है। तो इसका जो नज़दीकी क्षेत्र है, जो राजस्व का कार्यालय है, है ना, जो लैंड रेवेन्यू जहां जो है कलेक्ट किया जाता है, वहां पर जाकर आपको पता करना होगा, है ना, कि यह जमीन जो है किसके नाम दर्ज है, मतलब ये किसके नाम से है, ये बात आपको पता करना होगा, है ना। नाम मान लेते हैं नहीं आप पता करेंगे तो कैसे पता चलेगा कि ये जमीन का मालिक कौन है, कि ये जमीन का मालिक कौन है, ठीक है। तो आप ये देखेंगे कि इस पे जो है सरकार को टैक्स कौन दे रहा है, सरकार को जो है टैक्स कौन दे रहा है, जमीन बे-, बेचने वाला का पिता दे रहा है या जमीन बेचने वाला जो है खुद दे रहा है। सरकार को जो, यानी जिसके नाम से रसीद कट रहा होगा, वो इस जमीन, अ, जो है एक तरह से बेचने वाला का पिता है या खुद वो व्यक्ति है, उसी के नाम से जो है टैक्स जा रहा है। ये आपको पता पहले करना है। उसके बाद जो है ये जमीन, अ, अगर मान लेते हैं उसके पिता के नाम से है, खुद से खुद अगर वो टैक्स दे रहा है, ठीक है, और यहाँ पर यह भी हो सकता है कि जो उसके पिता के नाम से टैक्स जा रहा है, तो पिता के नाम से अगर पिता के नाम से रसीद जो है, है तो आपको ये देखना है सबसे पहले इस पिता के कितने बेटे हैं, ठीक है। अब ये जो रिसिप्ट आपको मिलेगा, जो रसीद मिलेगा, मान लेते हैं इस पिता के दो बेटे, आप कोई एक बेटे से खरीद रहे हैं, तो दूसरा बेटा से आप बात कर लें ताकि उस वो जो है एक तरह से आपको जमीन खरीदने में इस पे सपोर्ट करे, ताकि आने वाले समय में आपको किसी प्रकार का कोई दिक्कत ना हो। अब अगर वो मुकर जाता है तो आप जमीन जो एक तरह से विक्रेता है उससे भी बात कर सकते हैं कि आपके भाई के द्वारा जो है अगर किसी नो एनओसी प्राप्त हो जाता तो हमको भविष्य में किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं होता। तो ये जो अगर उनके वंशज हैं तो आप उनसे बात कर सकते हैं। मतलब अगर उस जमीन अगर उस जमीन के और उत्तराधिकारी हैं तो आप उनसे बात कर सकते हैं। लेकिन सवाल ये उठता है कि अगर व्यक्ति खुद अपने नाम से संपत्ति का जो रसीद जितना वो प्रॉपर्टी बेच रहा है, ठीक है, या उससे अधिक उसी प्लॉट में अगर व्यक्ति खुद के नाम से स्लिप कटा रहा है, ठीक है, और या व्यक्ति पिता के नाम से स्लिप कटा रहा है, तो पिता के केस में आपको कुछ कंडीशन देखने हैं। खुद के नाम से कटा रहा है तो दिक्कत नहीं है। अब उसके बाद यहां पर आपको देखना यह होगा कि आखिर ये जमीन कैसे प्राप्त हुआ, ठीक है, मतलब ये जमीन जो है किसी से किसी से जो है खरीदा गया है ना, या दूसरा ये जमीन जो है वो खतियानी है, मतलब बाप दादा की जमीन है, पूर्वज की संपत्ति है, पूर्वज की संपत्ति है। तो ये आपको देखना बेहद जरूरी है। अगर खुद के नाम से वो कट रहा है तो ये देखना है कि किसी से खरीदा गया क्या संपत्ति, या इनके पिता खरीदे होंगे, दादा खरीदे होंगे, या ये संपत्ति खतियानी है। खतियानी संपत्ति अगर है तो आपको ये भी कर लेना है कि ये परिवार में है ना किसी का भी कोई भी विवाद नहीं होना चाहिए। अगर कोई भी कानूनी विवाद भी नहीं है, ये बात जो है आप पता लगा सकते हैं, तो आपको ये संपत्ति खरीदने में किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं है, है ना। अगर सारा सही डॉक्यूमेंट सही पाया जाता है, जितने भी आपको मैंने प्रक्रिया बताया, ये सारा प्रक्रिया करते हैं कि आप राजस्व कार्यालय भी जाते हैं, वहां पर आप वेरीफाई करते हैं, उसके बाद जो जो उनके पड़ोसी हैं उनसे पूछताछ करते हैं, उसके बाद ये भी आपको देखना है कि टैक्स जो है पिता के नाम से जा रहा है, खुद से नाम के नाम से जा रहा है, जमीन उस व्यक्ति को ये कैसे प्राप्त है, अगर जमीन खरीदा गया है तो इसका जो पुराना रजिस्ट्री का ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है, आप जब खरीदेंगे तो वो भी आप अपने पास ले लेंगे।
इसलिए कि जो भी कोई पुराना कागजात है, अब जिसके पास वो जमीन है उसी का वो राइट बनता है, उसको रखेगा। हो सकता है कभी जो आगे का प्रक्रिया करना हो उसमें किसी का प्रकार का समस्या उत्पन्न हो तो वो कागजात आपका मदद करे। अब सवाल है कि जमीन खरीदने के बाद क्या करना चाहिए। देखें, जब ये जमीन जो है आप खरीद लेंगे, है ना, ये 112 नंबर का जो प्लॉट है इसको आप खरीद लिए, तो उसके बाद आपको जो है इसका म्यूटेशन करवाना पड़ेगा, इसका दाखिल खारिज करवाना पड़ेगा। और उसके लिए जब आपका जो आपका रजिस्ट्री हो गया हो गया अगर, है ना, तो आप उस रजिस्ट्री को जो है यानी आप क्या करेंगे, आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे। लेकिन अगर जो विक्रेता है, बहुत सारे यहाँ पर देखें, जब विक्रेता के नाम से अगर रसीद है, स्लिप है, विक्रेता के नाम से अगर सरकार को रेवेन्यू जाता है तो आप ऑनलाइन अप्लाई करेंगे तो आसानी से आपका जो है यहाँ पर दाखिल खारिज दाखिल खारिज जो है यहाँ पर हो जाएगा। लेकिन जो विक्रेता है उसके अगर पिता के नाम से अगर मान लेते हैं रसीद है, अब पिता के नाम रसीद है तो समस्या क्या क्या उत्पन्न होता है वो देखें। आपने रजिस्ट्री को ऑनलाइन अप्लाई करवाया, रसीद अगर पिता के नाम है तो, अगर विक्रेता के नाम है यानी बेटे के नाम है, वही बेचा है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पिता तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पिता के नाम अगर रसीद है, आपने ऑनलाइन अप्लाई करवाया और दूसरा भाई जो है वो आके उस पर ऑब्जेक्शन लगा दिया, है ना, मतलब आवेदन लगवा दिया यहां पर कि ये जमीन जो है मेरा हिस्सा भी बेच लिया गया है, तो क्या होगा, आपका म्यूटेशन जो है पारिवारिक विवाद के चलते पेंडिंग तो रहेगा ही और साथ में वो रिजेक्ट भी कर दिया जाएगा, इसलिए कि उस पर ऑब्जेक्शन लग गया। और अगर वहां पर जो राजस्व के अधिकारी हैं, जो भूमि संबंधित जो विभाग के अधिकारी हैं, है ना, वो अगर ये देखेंगे, वो वेरीफाई करेंगे, देखेंगे कि सही में इसमें दो भाई का शेयर है, कि ये संपत्ति पूरा जो है वो पिता के नाम दर्ज है, यानी दूसरा भाई का इसमें अगर शेयर है, ठीक है, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में यही होगा कि जो ये ऑब्जेक्शन है, है ना, वो सही पाया जाएगा। लेकिन अगर बेचने वाले के नाम पर संपत्ति है, विक्रेता के नाम पर है, यानी विक्रेता के नाम पर है, विक्रेते के नाम से उसका रसीद है, ठीक है, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में ये होगा कि ऑब्जेक्शन लगाएगा, लगाने के बाद भी अगर ये देखा जाएगा कि जमीन वही बेचा है, है ना, जिसके नाम से वो जो है टैक्स सरकार को जाता है, तो इसका मतलब सही है। विवाद जो भी है आप आगे अपना विवाद लड़ते रहिए, जमीन का बिक्री हो चुका है तो दाखिल खारिज भी है ना दाखिल खारिज में भी किसी प्रकार का कोई रुकावट जो है वो नहीं होगा, कोई रोक नहीं लगा पाएगा। इसलिए विक्रेता के नाम से सरकार को टैक्स जा रहा है, विक्रेता के नाम से रसीद है, जमीन विक्रेता के नाम पर है, लेकिन पिता दादा के नाम पर है। वंशज आएंगे, उत्तराधिकारी आएंगे, ऑब्जेक्शन लगाएंगे, मेरा हिस्सा बेचा जा रहा है, तो समस्या तो होगा। आपका दाखिल खारिज अगर नहीं होता है तो संपत्ति के पूर्ण मालिक आप नहीं हुए हैं। इसलिए ये संपत्ति का दाखिल खारिज ही नहीं हुआ, म्यूटेशन ही नहीं हुआ, आपके पास रजिस्ट्री है, लेकिन जो अभी भी नाम दर्ज है दस्तावेज में, है ना, वो किसका नाम दर्ज है? वो विक्रेता का ही नाम दर्ज है। और विक्रेता आने वाले समय में चाहेगा तो दोबारा भी इसको बेच सकता है, फ्रॉड कर सकता है। तो इसीलिए संपत्ति को खरीदने से पहले, जमीन को खरीदने से पहले आपको ये अगर इस प्रकार सब सारा डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करेंगे, सही तरीके से वेरीफाई कर, सही तरीके से वेरीफाई करेंगे तो आपको किसी प्रकार का कोई समस्या नहीं होगा। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक।